अब हम क्वेश्चन नंबर सेवन सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर सेवन में x minus one x minus two plus two over two minus x है, दरमियान में माइनस है, x plus one x plus two four over four minus x square है। ये जो पहली फ्रैक्शन है इसमें से ऊपर से भी माइनस कॉमन ले लें और नीचे से माइनस कॉमन ले लें, तो ये जब कॉमन लेंगे plus two over two minus x हो जाएगा, दरमियान में माइनस है, ये कैंसिल हो जाएगा माइनस माइनस के साथ। ऑर्डर में लिखें one minus x two minus x two over two minus x minus x plus one x plus two plus four over, दोनों जगह पे सेम फैक्टर है तो यही एलसीएम आ जाएगा। ऊपर आएगा one minus x plus two minus x plus one x plus two, bracket open कर दें यहां से, तो अब क्या होगा थ्री माइनस एक्स, अब इन दोनों को हम कंबाइन करेंगे और सॉल्व करेंगे। लगाएं फ्रैक्शन रूल एलसीएम, ये चीज़ इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी, ये इधर मल्टीप्लाई होगी और नीचे दोनों आपस में क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई हो जाएंगे। फोर माइनस एक्स स्क्वायर हल कर लेते हैं इसको। ऊपर वाली चीज़ का जो आंसर है वो ये आएगा minus x square plus x plus six minus minus x square plus x plus two over, तो इसको यूं भी लिख सकते हैं हम लोग माइनस।
इसकी वर्किंग देख लेते हैं ज़रा। जो हमने मल्टीप्लाई किया था उसकी वर्किंग इस तरह से है। पहला जो हमने मल्टीप्लाई किया three minus x, x plus two, x into three, three x minus x square plus six minus two x, इसका आंसर आ जाएगा minus x square plus x plus six. और जो दूसरा फैक्टर था two minus x, x plus one, two x minus x square plus two minus x, ये हमारे पास तरह से इसकी वर्किंग है। तो अब उसी को लेके चलते हैं जो हमने सॉल्व किया है। ब्रैकेट ओपन कर दें, minus x square plus x plus six minus minus plus over two का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर और माइनस फोर ओवर कैंसिल हो जाएगा, ये कैंसिल, ऊपर आ जाएगा फोर माइनस फोर ओवर, ये दोनों कैंसिल, तो आंसर हमारे पास ज़ीरो आ जाएगा। तो आपने ये देखा इसमें हमारे पास चार फ्रैक्शंस गिवन थी, हमने एक ऑर्डर में मूव किया, पहले दो को सॉल्व किया, उसका आंसर आया, उसको थर्ड के साथ अटैच किया, उसका जो आंसर आया उसने ऑटोमेटिकली फोर्थ को कैंसिल कर दिया, आंसर हमारे पास ज़ीरो हो गया। इस तरह से सम टाइम हमें एक ऑर्डर में, एक सीक्वेंस में मूव करना पड़ता है।